हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आपका भाई हाजिर हो चुका है और एक न्यू रिक्वायरमेंट का अपडेट के साथ। आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं SAIL steel authority of India limited. काफ़ी सारे कैंडिडेट का मेरे को जो कमेंट आ रहा है और Instagram पे भी बहुत सारे कैंडिडेट मेरे को मैसेज भी कर रहे हैं कि सर सेल का नेक्स्ट जो हमारा जो रिक्वायरमेंट कब तक आएगा। तो अभी इसका तो ऑफिशियली कुछ भी अपडेट्स नहीं है कि इसका रिक्वायरमेंट कब तक आ सकता है, लेकिन जितना भी इसका जो प्रीवियस रिक्वायरमेंट था, जैसे कि अभी रिसेंटली बोकारो का एग्जाम हुआ, उसके पहले जो हमारा भिलाई का एग्जाम हुआ, जितना भी इसका प्रीवियस जो एग्जाम जो जिसका हो चुका है, अभी जो रिसेंटली जो बोकारो का एग्जाम भी अभी ख़त्म हो चुका है और इसका अभी जो उसका प्रैक्टिकल और ट्रेड टेस्ट भी अभी चालू हो चुका है। तो इसका अभी नेक्स्ट अपडेट तो कुछ पता नहीं है, फिर भी जितना अप्रोक्स लग रहा है कि बहुत जल्द सेल का यहाँ पे जो न्यू रिक्वायरमेंट आने वाला है। तो अभी थोड़ा प्रीवियस जो इसका नोटिफिकेशन एक निकला हुआ था, वो प्रीवियस नोटिफिकेशन के ऊपर थोड़ा नज़र डालते हैं और इसका क्या क्या क्राइटेरिया रखा गया है मैं आपको बता दूंगा। अगर क्योंकि बहुत सारे ऐसे फ्रेशर कैंडिडेट रहते हैं जो अभी रिसेंटली पास आउट हुए हैं, उनको पता नहीं रहता है कि सेल सेल में अप्लाई करने के लिए क्या क्या क्राइटेरिया चाहिए और उसका जो एग्जाम पैटर्न किस टाइप का होता है, तो उसके ऊपर मैं थोड़ा डिस्कस करेंगे। तो आशा करता हूँ मेरा इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगेगा। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस तरह का latest technical job notification, technical related study material और interview tips आपका भाई आपके लिए इस चैनल में प्रोवाइड करता रहता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सक रहे हैं, ये सेल बोकारो स्टील प्लांट का ऑफिशियल जो पीडीएफ नोटिफिकेशन है और ये बहुत पुराना नोटिफिकेशन है जो 2019 में इसका जो रिक्वायरमेंट निकला हुआ था, ये उसी का नोटिफिकेशन है। तो पहले बात कर लेते हैं इसका रिक्वायरमेंट प्रोसेस। सेल का जो रिक्वायरमेंट प्रोसेस होता है वो दो टाइप का रिक्वायरमेंट प्रोसेस होता है। एक ITI diploma candidate के लिए होता है और एक बीटेक कैंडिडेट के लिए होता है। जो बीटेक कैंडिडेट के लिए होता है वो मैनेजमेंट ट्रेनिंग जो उनको जो गेट के थ्रू उनका रिक्वायरमेंट किया जाता है, और जो ITI diploma candidate होते हैं उनको जो प्लांट के थ्रू जो उनका जो रिक्वायरमेंट आता है उसी के जो एग्जाम दे के उनको क्वालिफाई करना रहता है। जैसे कि यहाँ पे देखिए ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग, ये diploma वालों के लिए निकलता है। यहाँ पे ब्रांचेस का बात कर लेते हैं, कौन कौन से ब्रांचेस का जो यहाँ पे पोस्ट आता रहता है। जैसे कि यहाँ पे mechanical हो गया, मेटलर्जी हो गया, electrical, ceramic, chemical, instrument mechanic और मैक्सिमम टाइम सिविल वालों के लिए भी यहाँ पे वैकेंसी आता रहता है। ITI candidate के लिए बात कर लेते हैं, जैसे कि ITI candidate जो उनका जो पोस्ट रहता है अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग उनका पोस्ट रहता है, और उनका भी अगर ट्रेड बात करें तो सब यहाँ पे मैक्सिमम ट्रेड का उनका भी रहता है। जैसे कि फिटर हो गया, इलेक्ट्रीशियन हो गया, मशीनिस्ट हो गया, टर्नर हो गया, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक, और यहाँ पे बहुत सारा जो वैकेंसी आता रहता है। तो यहाँ पे एज क्राइटेरिया का बात कर लेते हैं, जो कौन कितने एज तक यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग जो यहाँ पे एज लिमिट को देखने को मिल जाएगा 28 ईयर तक। अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग जो ITI वालों के लिए भी 28 ईयर तक, और जो बॉयलर कैंडिडेट जो ऑपरेटर कम टेक्नीशियन बॉयलर उनका जो 30 ईयर तक। ये हो गया हमारे जनरल कैंडिडेट के लिए, और एस सी कैंडिडेट को यहाँ पे एज रिलैक्सेशन भी दिया जाता है। और यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का बात कर लेते हैं, जैसे कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि अगर आप ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग के लिए अप्लाई करते हैं तो आपके पास मिनिमम तीन साल का यहाँ पे diploma रहना चाहिए। और यहाँ पे अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग के लिए यहाँ पे जो रहता है, जो ITI पास वाले भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे कोई भी एक्सपीरियंस मैंडेटरी नहीं रहता है। ये गवर्नमेंट का जैसे कंपनी है, यहाँ पे सारा फ्रेशर कैंडिडेट जो रिसेंटली पास आउट हुए रहते हैं वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर का बात कर लेते हैं। सिलेक्शन प्रोसीजर को मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि पहले यहाँ पे रिटन टेस्ट होता है। अगर आप रिटन क्वालिफाई करते हैं तो आपका जैसे स्किल टेस्ट और ट्रेड टेस्ट भी यहाँ पे लिया जाता है। तो सेल का जो सिलेबस रहता है, किस टाइप का सिलेबस रहता है वो भी देख लेते हैं। यहाँ पे टेक्निकल नॉन टेक्निकल दोनों टाइप का यहाँ पे एग्जाम होता है। जैसे कि नॉन टेक में देखेंगे तो यहाँ पे general English, general knowledge, reasoning, mathematics इस टाइप का क्वेश्चन आ जाएगा। और यहाँ पे आपका जो ब्रांच, आपका कौन सा ब्रांच या कोई कौन सा ट्रेड है उस उसके रिलेटेड भी यहाँ पे एग्जाम आता है। रेशियो यहाँ पे मैक्सिमम जैसे कि आपको देखने को मिल जाएगा सेवेंटी थर्टी या यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी रेशियो में जो आपका एग्जाम होता है। जैसे कि फिफ्टी टेक्निकल हो गया तो फिफ्टी नॉन टेक्निकल, नहीं तो सेवेंटी टेक्निकल हो गया तो थर्टी नॉन टेक्निकल, इस टाइप का रेशियो में यहाँ पे आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे ट्रेनिंग और सैलरी का अगर बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपका जो ट्रेनिंग रहता है दो साल का यहाँ पे ट्रेनिंग रहता है। जो फर्स्ट साल जो आपको जैसे कि फर्स्ट ईयर जो आपको यहाँ पे जो स्टाइपेंड प्रोवाइड किया जाता है दस हज़ार का, सेकेंड ईयर आपका जो स्टाइपेंड प्रोवाइड किया जाता है बारह हज़ार का। फिर आपका ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे आपको अच्छा खासा सैलरी देखने को मिल जाता है और आपको अच्छा खासा यहाँ पे ग्रेड भी देखने को मिल जाएगा। जैसे कि अगर आप ITI थ्रू से ज्वाइन करते हैं तो आपको यहाँ पे एस वन ग्रेड में ज्वाइनिंग दिया जाता है। अगर आप diploma के थ्रू से ज्वाइन करते हैं तो आपको यहाँ पे एस थ्री ग्रेड में यहाँ पे आपको ज्वाइनिंग दिया जाता है। आशा करता हूँ मेरा इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा। अगर इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस तरह का latest technical job notification, technical latest study material और interview tips आपका भाई आपके लिए इस चैनल में अपडेट करता रहता है। हालांकि अभी कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं है कि सेल का कब तक रिक्वायरमेंट आ सकता है। जैसे कि देखा जाए तो सेल का यहाँ पे बहुत सारा यूनिट रहता है, जैसे कि बोकारो स्टील प्लांट हो गया, भिलाई स्टील प्लांट हो गया, Rourkela steel plant हो गया, इस्को स्टील प्लांट हो गया। सेल का बहुत सारे यूनिट है। अगर यहाँ पे एक से भी रिक्वायरमेंट आता है तो यहाँ पे रेगुलर यहाँ पे रिक्वायरमेंट आना चालू हो जाता है। जैसे कि प्रीवियस ईयर जैसे कि रिक्वायरमेंट निकला था, जैसे कि बोकारो का निकला था, भिलाई का निकला था, राउरकेला का भी यहाँ पे निकला हुआ था। उस टाइप का यहाँ पे अगर एक जो रिक्वायरमेंट आना चालू होता है तो यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे रिक्वायरमेंट आते रहता है। तो आप अभी से तैयारी करना चालू कर दीजिए ताकि आपका वहाँ पे जो सेल का जो अगर आपका ड्रीम जॉब है तो उसका आप क्रैक करने के लिए यहाँ पे आपका बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो आशा करता हूँ मेरा इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, thank you.